हेलो टेक चार्जर्स, आज भी बेहद कमाल के अपडेट टेक वर्ल्ड से आप सबके लिए आ चुके हैं। वोडाफोन आइडिया 300 से ज्यादा स्टोर खोलने वाला है। dimensity 9200 चिपसेट के स्पेसिफिकेशन टिप हो गए हैं और भी बहुत सारे अपडेट मिलने वाले हैं आज के बुलेटिन में। तो बस मेरे साथ लास्ट तक देखिए वीडियो। मैं हूं अशफाक और आप देखना शुरू कर चुके हैं Technical Charger. तो सबसे पहले आज के बुलेटिन में लेके चलते हैं आपको वोडाफोन आइडिया के 300 नए स्टोर्स में, जो कि सेमी अर्बन टाउन्स में ओपन किए जा रहे हैं 5 स्टेट्स में, जिनमें यूपी वेस्ट, महाराष्ट्र और तेलंगाना जैसे स्टेट शामिल हैं। यहां पर वोडाफोन आइडिया का मकसद है कि कस्टमर्स तक फेस टू फेस सर्विसेज उनके डोर स्टेप तक पहुंचाई जा सके, ताकि जो घटता हुआ ग्राफ है कस्टमर्स का उसमें एक बार फिर से उछाल लाया जा सके। आप बताइए कि आपके छोटे टाउन तक ये रिटेल स्टोर पहुंचने से आपको कुछ मदद मिलेगी। 2018-19 के आसपास में जो भारतीय टेलीकॉम इंडस्ट्री ने उथल पुथल देखी, उसमें बड़े बड़े धुलंधर धराशाही हो गए, जिनमें से रिलायंस कम्युनिकेशन भी एक है। उसके बाद में उनके भाई मुकेश अंबानी ने थोड़ी सी मदद जरूर की थी, ताकि वो जो उधार और कर्जे में डूबी हुई कंपनी थी उसमें थोड़ा सा उनके भाई को मदद मिल सके। लेकिन 2019 के बाद से अब तक एक्विजिशन कंप्लीट नहीं हो पाया है। तो रिलायंस जियो अब चाहती है कि जल्द से जल्द rcom के जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर बचा हुआ है उसकी जल्द से जल्द एक्विजिशन की जा सके। उससे होगा क्या कि 5G infrastructure development में जियो को फायदा मिल सकेगा। आप बताइए आपकी क्या राय है नीचे कमेंट करके। आप में से कई लोग टेलीग्राम का इस्तेमाल भी करते होंगे। ये ऐप भी नए नए फीचर समय समय पर लाता ही रहता है। अब दो नए अपडेट आ रहे हैं, इनमें सबसे पहले फायदा होने वाला है लार्ज ग्रुप्स को, जिनमें कि टेलीग्राम देने वाला है टॉपिक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं लार्ज ग्रुप। बाद में चल के छोटे और मीडियम साइज के ग्रुप्स को भी यह अपडेट मिल सकेगा। एक और अपडेट दूसरा है कि चैट के दौरान collectible username का भी इस्तेमाल अब हो सकेगा। अब आप बताइए इनमें से दोनों कौन सा आपके लिए फायदेमंद हो सकेगा। जब से ट्विटर के ऊपर इलॉन मस्क की परछाई पड़ी है, ये लगातार खबरों में बना हुआ है। जिन अकाउंट्स यूजर्स को इंतजार था ब्लू टिक यानी कि वेरिफिकेशन बैज मिलने का, अब उनको थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा, क्योंकि यूएस के अंदर मिड टर्म इलेक्शन होने वाले हैं, जिसके मद्देनजर फिलहाल ट्विटर ने इस काम को टेम्पररी पोस्टपोन कर दिया है। तो अब आपको थोड़ा समय लग सकता है, लेकिन हो सकता है कि जल्दी मिल जाए। अब तक इंडिया में पुराना IT act use किया जा रहा था, लेकिन अब बदलते हुए समावेश और सोशल मीडिया OTT platforms के बढ़ते हुए कारवां की वजह से नए एक्ट की जरूरत तो है ही, जिसका नाम दिया जा रहा है digital india act, जो कि अर्ली 2023 में आ सकेगा, क्योंकि यूनियन मिनिस्टर ने इसी तरह के कुछ अपडेट्स दिए हैं और हिंट दिए हैं कि इस पे फिलहाल ड्राफ्ट पे काम किया जा रहा है तेजी से, जो कि जल्द ही इंप्लीमेंट नेक्स्ट ईयर होने वाला है। Amazon prime videos का मोबाइल सब्सक्रिप्शन, जो कि डेडिकेटेड एयरटेल कस्टमर्स ही अब तक इस्तेमाल कर पा रहे थे, लेकिन आज Amazon ने इसे ऑल कस्टमर्स के लिए ओपन कर दिया है। किसी भी नेटवर्क के इंडियन यूजर्स इस मोबाइल एडिशन प्लान को परचेज कर सकते हैं। 599 रुपए का ये सब्सक्रिप्शन प्लान है जो कि मोबाइल यूजर्स को वाकई में सस्ता पड़ सकता है। तो अगर आप भी चाहते थे इस प्लान को परचेज करना तो अब आपके लिए रास्ते साफ हो गए हैं। एप्पल की किसी भी डिवाइस में अगर एप्पल के वॉइस असिस्टेंट को जगाना हो तो अब तक हे सीरी कहना पड़ता था, लेकिन ऐसे अपडेट आ रहे हैं कि एप्पल हे सीरी में से हे को रिमूव करने वाला है, यानी कि आपको आने वाले दिनों में सिर्फ सीरी कहना होगा और वॉइस असिस्टेंट आपसे पूछेगा कि आपको क्या जानना है। अब आप बताइए इस हे को रिमूव करने के पीछे एप्पल की क्या मंशा हो सकती है। और आखिर में बात करते हैं mediatek dimensity 9200 chipset के बारे में, जिसके स्पेसिफिकेशन हो गए हैं टिप्स। आपको ये भी पता चल गया है कि vivo x90 के साथ में सबसे पहले मार्केट में देखने को मिल सकता है। इसमें 8 कोर मिलेंगे, जिनमें कि कोर X1 के साथ साथ इसमें कोर A71 भी मिलने वाला है, जिसमें कि 3.05 गीगाहर्ट्ज तक की क्लॉक स्पीड, साथ में नेटवर्क के हिसाब से बहुत ही कुछ एनहेंस भी हो सकेगा। बाकी अपडेट्स के लिए दोस्तों इंतजार करना पड़ेगा। फिलहाल ये था एपिसोड, कैसा लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेगा और वीडियो के साथ, तब तक रखिए अपना ख्याल, जुड़े रहिए चैनल के साथ। हिंदुस्तान जिंदाबाद।